पिछली सरकार में भी मैं स्टेट मिनिस्टर था, लेकिन जिस तरह से कृष्णा साहब ने बताया कि हमारे अभियंता को, हमारे इंजीनियर को पहचान कब हुई तो जल जीवन मिशन से हुई। आज पूरे देश में कोई बोलबाला होगा तो जल जीवन मिशन का बोलबाला है। वैसा महाराष्ट्र में जल जीवन मिशन ये पहले बार नहीं हुआ। छत्रपति शिवाजी महाराज जी जब भी थे, आप उनके किले पर आप भी जाकर देखें तो आप भी छत्रपति का कुआं, छत्रपति जी ने बनाया हुआ बंधारा, छत्रपति ने बनाया हुआ तालाब आज भी मौजूद है। इतना ही नहीं तो महाराष्ट्र की ये भूमि में ऐसे भी जो लोग हैं जहां पर कंकर है, जहां पर मट्टी है, जहां पर पत्थर है, लेकिन पानी नहीं है। जैसे अन्नाजी हजारे है जिसका नाम पूरा देश लिया जा लेते हैं, पोपटराव जी पवार है जिन्होंने इस पर बहुत अच्छा काम किया है। और ये देश में महाराष्ट्र 1960 में जब अलग हुआ, महाराष्ट्र को स्टेट की मान्यता मिली, उस दिन से आज तक इतिहास देखा जाए तो पानी की बहुत सी योजनाएं आई, लेकिन आज हमें फक्र के साथ कहना चाहिए कि महाराष्ट्र में रेवा है, वर्धा है, कृष्णा है, कोयना है, भद्रा है, गोदावरी है। इन नदियों के बलबूते पर हम पानी पीते थे, लेकिन आज महाराष्ट्र की स्थिति आप देखेंगे तो 92% यहां पर पत्थर वाली जमीन है, 8% सिर्फ पानी है। महाराष्ट्र में सिंचाई के लिए 92% पानी यूज किया जाता है। और आज जल जीवन मिशन, इसमें काम करने वाला मैं एक कार्य करता हूं। यह पानी का विषय सिर्फ भाषण और उद्घाटन के लिए नहीं है, यह समारोह के लिए नहीं है। अगर ये पानी का विचार मंथन हो जाए तो ये अमृत बन जाएगा।
और ये अमृत मनुष्य जाति के लिए निश्चित रूप निश्चित रूप से वरदान बन जाएगा। भगवान की कृपा है कि जो सदियों में हम काम कर रहे हैं, जिस स्थिति में हम काम कर रहे हैं, ऐसा कहते हैं कि पानी पिलाना पुण्य का काम होता है। शायद ऊपर भी दाढ़ी वाले बाबा है और नीचे भी दाढ़ी वाले बाबा है, और आप भी हमारे सेक्रेटरी साहब, आप भी दाढ़ी वाले बाबा हो। शायद भगवान ने कुछ ऐसा लिखा होगा कि आदरणीय मोदी जी इस देश के पंतप्रधान हो गए और गुलाबराव पाटिल जैसा आदमी यहाँ का मिनिस्टर होगा, जायसवाल जी यहाँ के हमारे प्रधान जी हो गए, उनके साक्ष्य से सब अभियंता यहाँ पर जल जीवन मिशन का काम करेंगे। और मुझे फक्र है कि हमारे राज्य ने 97% वर्क ऑर्डर काम की दे दी है, 97%। भूजल संरक्षण का यहां पर बहुत अच्छा काम चल रहा है। महाराष्ट्र में आप देखेंगे तो गोवा और महाराष्ट्र भूजल के बारे में हमने पूरे तरह से हमारे राज्य का प्लान तैयार किया है, स्रोत का प्लान तैयार किया है। 2700 स्रोत हमने यहां पर हमारे योजनाओं को मंजूर करने के बाद भी उनको ढूंढ लिया है। और आज हमें चैलेंज है कि 55 लीटर पानी हमको हर आदमी को पिलाना, हर घर जल हर घर नल। मैं तो मेरी बड़ी सभाएं में हो या गांव की सभाओं में हो बोलता हूं, मुझे लोग प्यार से लोग भाऊ बोलते हैं। मैंने बोला है कि हमें भाऊ नहीं बनना है, हमें पानी वाला बाबा बनना है। और शायद आज का ये प्रोग्राम देखकर आपके।